ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपके राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारी धर मिन्त शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल ये राशिफल है 19 सितंबर 2021 रईवार का दिन है भादरपद महा के कृष्णपक्ष की चतुरदशी ती थी है अनन्त चतुरदशी याने अनन्त चौदस का दिन इस दिन रहेगा अनन्त चतुरदशी का वरत किया जाता है तथा इस दिन पार्थिव गनेश जी जिनकी स्थापना चतुर्थी के दिन की जाती है उनका विसरजन कारी भी इसी दिन संपन्न होता है तो अनंत चतुरदशी की कथा का यदि आप सरवन करना चाते हैं या फिर अनंत चवदश के विशय में अधिक जानकारी प्राप्त करना चाते हैं तो हमारी चैनल पर हमने आपके लिए अन्य वीडियो प्रस्तुत किया है उसको आप जरूर देखेगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा शत्व भिशार नामक नक्षत्र होगा तथा कुम्भ राशी में चंद्रमा बिद्यमान रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिसा में रहेंगे इसलिए पश्चिम दिसा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस पश्चिम दिसा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो पान खाकर के यात्रा शुरू कर सकते हैं राहुकाल जो किशाम को साड़े चार बजे से शुरू होकर के छे बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुब मांगलिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निरनय आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के नुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की कन्या राशी में, वही चंद्रमा कुम्ब राशी में, मंगल ग्रह कन्या राशी में, बुद्ध ग्रह कन्या राशी में, देव गुरु ब्रहस पती जो की मकर राशी में, शुक्र ग्रह तुला र देने वाली है दिन इनके लिए लाप प्रसिद्ध होगा धनलाप के संसाथ का रिक्षित्र में उन्नाती तथा प्रगती के उत्तम उसर प्राप्त हो सकते हैं तो अब हम आपको मेश से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी भल बताने जा रहे हैं हमारे इस महत्वण उपलब्धियां प्राप्त करवाएगा समय का भरपूर्श सद्वयोग करे रिष्टेदारों तथा संबंदियों के साथ आपके संबंद और अधिक मजबूत होंगे भविश्य संबंदे महत्वण योजना बनेगी धनलाब होगा नया काम आपका शुरू हो सकता ह और उपाई के रूप में किसी भी मंदिर में जा करके यदि आप चावल का डान करेंगे तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशवरासी की राजनितिक तथा सामाजी काजियों के प्रती आपका रुजान बढ़ेगा और कुछ शुबह उसर भी आपको करिक्षितर में प्राप्त होंगे नए वाहन के खरिदने संबंदित योजना बनेगी यदि आपने उधार पैसा दिया है तो पैसा वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान हो जाएगा विध्यारतियों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशकता है मित्रों के साथ घुमने पिरने तथा मन और अंजन में अपना समय व्यर्थ नस्ट न करना चाहिए इससे आपके महत्वपूर्ण काम अटक सकते हैं और उपाई के रूप में यदि आप चन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिन्दगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नया पन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानसिक वा शारीरिक ठकाबट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रभाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे आर्थिक व्यवस्था में सुधार होगा दिन आपका बहुत उत्तम साबित होगा और उपाई के रूप में भोजन में हरी सबजी का उपयोग करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका ओरेंज होगा अब हम बात करते हैं तथा उच्पदासीन व्यक्तियों के साथ आपकी मुलाकात होगी लंबी चर्चा होगी और जो चर्चा होगी आगे चल करके आपको ही फाइदा देगी और विरोधी आपके सामने परास्त हो जाएंगे कोई महत्वपूर्ण शुरुबात हो सकती है तथा धनलाप के उत्तम आउसर आपको मिल सकते हैं उपाई के रूप में दूध का डान यदि आप मंदिर में करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई जाबित होगा आपका भाग्यशाली अंक पांच होगा भाग्यशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की घर के संबंदिक कोई कार्य योजना आपकी तयार होगी नया घर आप खरीद सकते हैं या नई प्रापर्टी आप खरीदने के बारे में वेचार विमर्श करेंगे धार्मी कार्यों में आपकी विशेश रुची रहेगी परिवार के साथ अधिक्तम समय आपका वितीत होगा आर्थिक इसीती बहतर रखने के लिए बजट बना करके आपको चलना अवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदि आप मसूर की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपक आपकी उपस्तिति निरनायक रहेगी आपकी बुद्धिमानी चतराई वा सूजबूच की तारीफ होगी लोग आपकी प्रसंसा करेंगे आपको मैं तथा सम्मान भी प्राप्त होगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं तुलाराशी की आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतरात्मा की आवाज अवश्य सुने जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबूच तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी, घर में कोई मांगली कारिक्रम संपन होने की योजना बनेगी, तथा रिस्तेदारों की आबा जाही बनी रहेगी, और उपाई के रूप में किसी भी ब्राम्भन को या साधू संत को गुड और तिल का डान करेंगे, तो आपका दिन शुपफलदाई रहेगा, तथा समाज में लोग आपको पसंद करेंगे, आपका रुद्बा बने रहेगा, और लक्ष के प्रती आप एकागर चित रहेंगे, सफलता आपको अवश्य ही प्राप्त होगी, नया वाहन, नई वस्तु खरिदने के विशय में आप विचार बेमर्श कर सकते हैं, उपाई के रूप में नहाते समय अपने नहने के पानी में तीर्थ जल, गंगा जल या कोई भी तीर्थ का जल डाल करके इस्तनान करेंगे, तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंग छे होगा, भागिशाली रंग आपका नारंगी होगा, परित फरोक्त की कोई योजना चल रही है तो उसमें गंभीरता पुर्वक विचार करें इस समय परिस्थियां आपके पक्ष में हैं किसी भी प्रकार का कोई यदि कागजी कारवाही आप करते हैं तो उसको ध्यान से पढ़कर के ही आपको हस्ताक्षर करना चाहिए उपाई के रूप में घार से निकलते समय कोई भी मीठी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी जर्वत्मन मित्र की सहयता आपको करनी पड़ेग उपाई के रूप में यदि आप शंकर भगवान के मंदिर में काले तिल और गुड का दान करेंगे तो आपका डिन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्भ राशी की इस समय ग्रह ग आपको प्राप्त हो सकती है आपको स्वभाव में सोम्यतावा आदर्श बना करके रखना बहुत आवश्यक होगा उपाई के रूप में किसी भी ब्राम्भन को यदि आप चावल और डाल याने खिचडी का दान करेंगे तो आपका डिन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज दिन चरिया में परिवर्तन लाने के लिए अपनी रुची पूर्ण कारियों में आप समय व्यतीत करेंगे इससे आपको खुशिया प्राप्त होगी पारिवारिक म फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको पताए हैं हमारे इस ग्यान व झाल झाल